नमस्कार, आप देख रहे हैं बिजनेस टुडे बाजार, मैं हूं हर्ष शर्मा। आज हम आपको लिए दो स्टॉक्स की बात करेंगे। यहाँ पर दरअसल ये जो दो स्टॉक हैं ऑलरेडी पहले मल्टी बैगर हैं, लेकिन अब ये दोनों जो स्टॉक्स हैं ये ज्वाइंट वेंचर इन दोनों स्टॉक्स ने कहें कि इन दोनों कंपनी ने ज्वाइंट वेंचर किया है। मल्टीबैगर रेलवे PSU रेल विकास निगम लिमिटेड यानी कि RVNL, पहला ये स्टॉक हो गया, और दूसरा इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन सेक्टर की कंपनी सालासर टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग के बीच ज्वाइंट वेंचर हुआ है। ये ज्वाइंट वेंचर कितना महत्वपूर्ण है, इससे दोनों के स्टॉक पर क्या असर होगा और भविष्य में इस पर किस तरीके की चीजें देखने को मिल सकती हैं, दोनों में से कौन सी कंपनी का इस डील से सबसे ज्यादा फायदा हुआ है, तमाम पहलुओं पर हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल बिजनेस टुडे बाजार को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए, पहले मैं डील बताता हूं, फिर उसके बाद डील का असर को बताता हूं। देखिए, सब यहाँ पर आप ये समझिए कि जॉइंट वेंचर दरअसल विदेश में एक खास परियोजना के लिए किया गया है। मध्य अफ्रीका के देश रवांडा में करीब 60 करोड़ रुपए की ट्रांसमिशन परियोजना का ठेका दोनों कंपनियों को मिला है। आपको बता दें कि RVNL और सालासर टेक्नो एक मल्टीबैगर स्टॉक्स हैं। इनके रिटर्न्स की बात करेंगे हम आगे और क्या आगे भविष्य के लिए हो सकता है वो भी बताएंगे। सालासर टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड ने एक बयान में कहा है कि यह ठेका ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड से मिला है, इसे 18 महीने में पूरा करना है। इस महीने की शुरुआत में ज्वाइंट वेंचर को मध्य प्रदेश सरकार से करीब एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की ट्रांसमिशन परियोजना का ठेका मिला था, यानी कि अभी दूसरा ठेका मिला है। ज्वाइंट वेंचर में रेल विकास निगम लिमिटेड ने RVNL के पास इक्यावन प्रतिशत और सालासर टेक के पास टेक्नोलॉजी के पास करीब 49 प्रतिशत की बाकी की हिस्सेदारी है। अगर आप यहाँ पर ये देखिए, उस ये जो खबर आई थी यहाँ पे आई थी बृहस्पतिवार की शाम को, शुक्रवार को छुट्टी थी, और आप यहाँ पे स्टॉक पे आप साफ तौर पे देख रहे हैं इसका असर देखने को मिल रहा है। सालासर में पांच प्रतिशत की तेजी, अपर सर्किट लगा हुआ है यहाँ पर इस खबर के बाद। अगर आप RVNL की बात करें तो वहां पर भी एक बार स्थिति देख लेते हैं, स्टॉक में भी तेजी है और करीब करीब तीन प्रतिशत की तेजी यहाँ पर देखने को मिल रही है। अगर आप सालासर टेक्नोलॉजी की बात करें यहाँ पर तो एक महीने में ये स्टॉक जो है करीब 24 प्रतिशत का रिटर्न दिया है, जबकि इस साल में अब तक देखा जाए तो 50 प्रतिशत ये स्टॉक रिटर्न दे चुका है। तीन महीने में बावन फीसदी इसका रिटर्न रहा है, एक साल में एक सौ तिहत्तर प्रतिशत ये स्टॉक भागा है। और अगर दो साल की बात करें तो साढ़े तीन सौ प्रतिशत का ब्लॉकबस्टर रिटर्न इसने दिया है। वहीं RVNL की बात की जाए यहाँ पर तो RVNL का एक महीने का रिटर्न यहाँ पे बहुत ज़्यादा खास नहीं रहा। पीछे हमने देखा बहुत तेजी देखने को मिली थी रेलवे स्टॉक्स में, लेकिन अब फिलहाल जो है वो धीरे धीरे चाल जो है वो देखने को मिल रही है। करीब ढाई प्रतिशत की तेजी रही यहाँ पे, पीछे करेक्शन देखने को मिला था, उसका असर है ये। तीन महीने में बयालीस फीसदी का रिटर्न दिया है। इस साल अब तक करीब चालीस प्रतिशत ये स्टॉक भाग चुका है। एक साल के अंदर करीब करीब तीन सौ प्रतिशत का यहाँ पे रिटर्न दिया है। अब इस डील का इन दोनों कंपनियों पर क्या असर होगा, स्टॉक पर क्या असर होगा, इसके लिए बिजनेस टुडे बाजार ने बात की मार्केट एक्सपर्ट राघवेंद्र सिंह जी से।
उनका यहाँ पे ये कहना है कि इस डील को आपको बहुत समझना होगा। इस डील के लिए यहाँ पर बेसिकली आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि इस ज्वाइंट वेंचर से जो सबसे ज़्यादा फायदा होगा वो RVNL का होगा। किस लिहाज से होगा, उन्होंने ये चीज़ समझाई है। उन्होंने कहा है कि RVNL के लिए ये ज़्यादा अच्छी खबर है। लगातार RVNL जो है वो नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रही है। सालासर हम लोग देख रहे हैं ये, ये कंपनी जो है बेसिकली एयरक्राफ्ट हो गए, रेलवेज हो गए, या फिर अगर हम लोग इसके और बिजनेस मॉडल को देखें यहाँ पर तो ये बेसिकली कंपनी जो है वो स्टील स्ट्रक्चर मैन्युफैक्चर हो गई, ईपीसी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी हो गई, और यहाँ पर टावर मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ी हो गई, रेलवे से जुड़ी हुई कंपनी है, बहुत सारी चीज़ें इसमें इसका बिजनेस मॉडल रहा है। तो अब ऐसे में जो यहाँ पे सोलर से लेकर एयरक्राफ्ट में जो कंपनी जुड़ी हुई है उसका साफ तौर पे जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होगी इसका फ़ायदा RVNL को मिलेगा। और अगर टेक्नोलॉजी, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि सबसे बड़ा कंसर्न ये था कि हम लोग देख रहे थे कि रेलवेज के एक्सीडेंट होते थे, तो उसमें इस लिहाज से जब टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगी तो सुरक्षा, रेलवे की सुरक्षा के लिहाज से ये बहुत ही महत्वपूर्ण कदम होगा, ये उनका कहना है। इससे RVNL के स्टॉक प्राइस को भी भविष्य के लिए अप्रिशिएट होता हुआ दिख सकता है। यहाँ पे रेलवे की सिक्योरिटी के लिए ये एक अच्छी खबर है। यहाँ पर हमने उनसे पूछा सालासर टेक्नोलॉजी में क्या करना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि ये स्टॉक को लेकर अभी पॉजिटिव है सेंटीमेंट्स और आगे भी भविष्य में इसकी तेजी रह सकती है, क्योंकि ये कंपनी जो है इसका जो बिजनेस मॉडल है वो अच्छा है और निवेशकों को काफ़ी अच्छा फायदा यहाँ पे करा के दिया है। लेकिन यहाँ पे आप सालासर से जुड़े कुछ चीज़ें आप यहाँ पे समझ लीजिए। देखिए, सबसे पहले हम इसकी पीई की बात करते हैं। यहाँ पे अगर आप इसके पीयर्स कंपनीज की बात करें, इसका पीई जो है करीब चौंसठ पर है। लेकिन अगर आप इसके यहाँ पे पीयर्स कंपनी की बात करें, जैसे रत्नामणि मेटल्स हो गए इकतीस के आसपास पीई है इसका, गोदावरी पावर ग्यारह के पास है, उषा मार्टिन तेईस के पास है, शारदा एनर्जी तेरह का पीई है इसका। तो इस लिहाज से ये चौंसठ जो पीई है वो शायद थोड़ा ज़्यादा दिखता है, इसकी वैल्यूएशन हाई दिखते हैं यहाँ पर। अगर आप इसके यहाँ पर बात करें ट्वेल्व मंथ्स ट्रेलिंग मंथ्स की बात करें यहाँ पर, तो सेल्स की देखा जाए तो मार्च 2022 में 108 करोड़ के आसपास थे, लेकिन अब लगातार इसमें बढ़ोतरी हुई है और बढ़ोतरी होकर एक हज़ार एक सौ छत्तीस करोड़ तक पहुंच गया है। यहाँ पे लगातार हम लोग देख रहे हैं कि आप देखिए कि मार्च 2021 में ही छह सौ करोड़ की थी और अब ये करीब करीब 1200 करोड़ की पहुंच गई है। तो यानी कि जो सेल्स है उसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है यहाँ पर। इसके अलावा अगर हम लोग देखें यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी इसमें अच्छी खासी है, हालांकि पीछे कम हुई है। मार्च 2021 में करीब चौहत्तर प्रतिशत थी और दिसंबर में आते आते दिसंबर के आखिरी क्वार्टर में करीब तिरसठ प्रतिशत रह गई है। लेकिन यहाँ पर एफ I S की हिस्सेदारी भी करीब करीब नौ प्रतिशत है, डी I S की हिस्सेदारी यहाँ पे कुछ नहीं है, शून्य है एकदम। घरेलू के जो बड़े निवेशक हैं उन्होंने इसमें निवेश नहीं किया हुआ। पब्लिक की हिस्सेदारी करीब अट्ठाईस प्रतिशत है यहाँ पर। अब बात करते हैं रेल विकास निगम लिमिटेड की, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये इसकी कंपनी का मार्केट कैप जो है वो करीब चौवन हजार छह तीन सौ छत्तीस करोड़ का है। इसका पी जो है वो करीब सैंतीस के आसपास ट्रेड कर रहा है।
अगर आप इससे जुड़ी हुई कंपनी जो पीयर्स कंपनी है उसको देखें, दिलीप बिल्डकॉन तो 112 पे पी है। यहाँ पर इसके अलावा जी आर इंफ्रा इंफ्रा प्रोजेक्ट की बात करें तो 11 के आसपास पी है। आईआरबी इंफ्रा की बात करें तो 66 का इसका पी देखने को मिल रहा है। हम लोग लगातार देख रहे हैं RVNL को ऑर्डर मिल रहे हैं और उसके ऑर्डर के दम पे स्टॉक में फंडामेंटली मजबूती यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो ये ओवरऑल चर्चा थी इस खबर को लेकर कि ज्वाइंट वेंचर था RVNL और यहाँ पर सालासर टेक्नोलॉजी में, तो इस ज्वाइंट वेंचर का कितना असर आगे देखने को मिलेगा। स्टॉक में आज साफ तौर पे तेजी देखने को मिल रही है, पाँच प्रतिशत सालासर में तेजी है, अपर सर्किट लगा है और RVNL में करीब तीन प्रतिशत की तेजी देखने को मिल रही है। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। बिजनेस टुडे बाजार के साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।